नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज कुमार स्वागत करता हूं आप सबका सक्सेस स्टेप्स के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज है दो मार्च, देख लेते हैं आज के दिन कौन-कौन से इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्न बन सकते हैं, उन्हें इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो जो कि करंट अफेयर्स पर आधारित है दो मार्च के आपको पसंद आता है, आपको अच्छा लगता है, तो इस पर एक लाइक आप जरूर कर दिया करें। इसके साथ ही दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें। तो दोस्तों आज दो मार्च के दिन कौन-कौन से इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्न हैं, चलिए इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस कर लेते हैं। पहला प्रश्न क्या कह रहा है, तो पहला प्रश्न जो है दोस्तों वो है, हाल ही में किस खिलाड़ी ने अंतरा-, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पाँच सौ छक्के पूरे किए? अपने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में वह कौन सा खिलाड़ी जिसने हाल ही में पाँच सौ छक्के बनाए हैं? तो दोस्तों क्रिस गेल, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। क्रिस गेल ऐसे पहले खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पाँच सौ छक्के बनाए, बनाए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप चित्र हैं क्रिस गेल, जिन्होंने हाल ही में दोस्तों ऐसे पहले खिलाड़ी बन गए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के जिन्होंने पाँच सौ छक्के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में मारे हैं, बनाए हैं। तो दोस्तों आप इसे याद कर ले, कर सकते हैं, ये वेस्ट इंडीज़ के एक ओपनर हैं, वेस्ट इंडीज़ के एक ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं दोस्तों क्रिस गेल, जिन्हीं के द्वारा हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पाँच सौ छक्के पूरे किए गए हैं। तो आप इसे याद कर सकते हैं। तथा इनका जो जन्म हुआ था दोस्तों क्रिस गेल का जमैका के किंगस्टन में हुआ था, आप इसे भी याद कर सकते हैं। जमैका के किंगस्टन में क्रिस गेल का जन्म हुआ था। इसके साथ दोस्तों इस मैच में दोनों दोस्तों इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दस हज़ार रन भी पूरे कर लिए इसी मैच के साथ। पाँच सौ छक्के बनाने के साथ दोस्तों इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मैच में टोटल दस हज़ार रन भी पूरे कर लिए इसी मैच के साथ। इसके साथ ही दोस्तों इन्होंने जो पाँच सौवां छक्का मारा है वो किस टीम के विरुद्ध मारा है, तो इंग्लैंड के विरुद्ध, आप इसे भी याद कर सकते हैं। क्रिस गेल ने जो पाँच सौवां छक्का मारा है वो किस टीम के विरुद्ध मारा है, तो वो मारा है इंग्लैंड के विरुद्ध मारा है। तो आप इसे भी याद कर सकते हैं, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। आज का दूसरा प्रश्न क्या है, तो दूसरा प्रश्न दोस्तों मैनामाती, मैनामती युद्ध अभ्यास वर्ष दो हज़ार उन्नीस किन दो देशों के बीच आयोजित हुआ हाल ही में? दोस्तों आपको बताना है कि मैनामती युद्ध अभ्यास दो हज़ार उन्नीस है किन दो देशों के मध्य आयोजित हुआ हाल ही में, तो दोस्तों बांग्लादेश और भारत, यानी भारत और बांग्लादेश, ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। मैनामती युद्ध अभ्यास दो हज़ार उन्नीस का भारत और बांग्लादेश के मध्य आयोजित हुआ हाल ही में। तो दोस्तों ये जो युद्ध अभ्यास है भारत और बांग्लादेश के बीच हुआ है, बांग्लादेश और भारत के बीच हुआ, ये भारत की बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स और बांग्लादेश की बॉर्डर्स गार्ड बांग्लादेश के बीच तीन दिनों का ये युद्ध अभ्यास था। आप इसे याद कर सकते हैं। जो मैनामती युद्ध अभ्यास था दोस्तों वो भारत के जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेज है उनके बीच तथा उनसे और बॉर्डर गार्ड्स ऑफ बांग्लादेश जो है उनके बीच तीन दिन तीन दिवसीय ये युद्ध अभ्यास हाल ही में संपन्न हुआ है। तथा जो दोस्तों युद्ध अभ्यास है वो बांग्लादेश के कोमिला मठ स्थित मैनामती पर्वत श्रृंखला के नाम पे रखा गया। दोस्तों जो मैनामती युद्ध अभ्यास इसका नाम किस पर रखा गया है बांग्लादेश में दोस्तों जो कोमिला मठ है, कोमिला मठ स्थित मैनामती पर्वत के नाम पर इस युद्ध अभ्यास का नाम रखा गया है। तो ये तो बात होगी दोस्तों युद्ध अभ्यास की। बात कर लेते हैं बांग्लादेश देश की। तो दोस्तों ये यहाँ पे मैं यहाँ पे आप यहाँ पे फ्लैग है बांग्लादेश देश का, जिसकी राजधानी ढाका है तथा यहाँ की जो पीएम है शेख हसीना है, प्रेसिडेंट है अब्दुल हामिद है तथा यहाँ का जो राष्ट्रगान है वो दोस्तों अमार सोनार बंगला।
बांग्लादेश का जो राष्ट्रगान है दोस्तों वो अमार सोनार बांग्ला तथा यहाँ का जो विजय दिवस है वो 16 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर, 16 दिसंबर वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर को बांग्लादेश को दोस्तों आज़ादी मिली थी पाकिस्तान से। इस दिन को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आप इसे याद कर लीजिएगा बांग्लादेश के बारे में ये सभी फैक्ट्स भी। आज का तीसरा प्रश्न, प्रशासन में कलाम नवोन्मेष अवार्ड 2019 किसके द्वारा प्रदान किया गया? हाल ही में आपको बताएँ दोस्तों, जो प्रशासन में कलाम नवोन्मेष अवार्ड 2019 है किसने प्रदान किया था दोस्तों? एम वेंकैया नायडू। हमारे जो उपराष्ट्रपति जी हैं दोस्तों एम वेंकैया नायडू, इन्हीं के द्वारा दोस्तों हाल ही में कलाम नवोन्मेष अवार्ड 2019 को प्रदान किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं ये हमारे उपराष्ट्रपति जी हैं एम वेंकैया नायडू, इन्हीं के द्वारा दोस्तों कलाम नवोन्मेष अवार्ड 2019 को प्रदान किया गया है। तो दोस्तों आपको बता दूं जो ये जो प्रस, ये जो है ये प्रशासन के क्षेत्र में दोस्तों कलाम नवोन्मेष अवार्ड दिया जाता है। आप इसे याद कर लीजिएगा कि जो अवार्ड है वो प्रशासन के क्षेत्र में दिया जाता है। आपको बता दूं यह पुरस्कार दोस्तों नई दिल्ली में doctor A P J Abdul Kalam शिखर सम्मेलन के तीसरे संस्करण के दौरान प्रदान किया गया। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट ये जो पुरस्कार है दोस्तों वो नई दिल्ली में doctor A P J Abdul Kalam शिखर सम्मेलन के तीसरे संस्करण के आयोजन के दौरान प्रदान किया गया। डॉक्टर प्रदान किया गया हमारे जो उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा। तो आप इसे भी याद कर लीजिएगा। चौथा प्रश्न, किसके द्वारा दोस्तों शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार प्रदान किया गया इस बार का? तो दोस्तों हमारे जो वर्तमान में पीएम है श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इस बार का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार तीन वर्षों वर्ष 2016, 17 और 18 के लिए प्रदान किया गया दोस्तों। वर्ष 2016, वर्ष 2017 और वर्ष 2018 के लिए दोस्तों इस बार का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार प्रदान किया गया हमारे जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो दोस्तों ये तो बात हो गई पुरस्कार की। बात कर लेते हैं किन्हें किन्हें इस वर्ष का पुरस्कार मिला 2016, 17 18 का। तो दोस्तों बात करते हैं 2016 की। 2016 का पुरस्कार दोस्तों एम्स बेंगलुरु के जो डॉक्टर हैं ऋषिकेश नारायण उनको, उसके बाद Tata institute of fundamental research के डॉक्टर अमलेंदु कृष्णा समेत 11 वैज्ञानिकों को 2016 के लिए। मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, 2016 के लिए किन्हें मिला? तो दोस्तों 2016 के लिए एम्स बेंगलुरु के जो डॉक्टर हैं ऋषिकेश नारायण, उसके बाद दोस्तों Tata institute of fundamental research के रिसर्च के जो डॉक्टर हैं अमलेंदु कृष्णा समेत 11 वैज्ञानिकों को वर्ष 2016 के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार मिला। बात कर लेते हैं 2017 की। 2017 के लिए दोस्तों 2017 के लिए जेएनयू जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जो दिल्ली में है दोस्तों उसके डॉक्टर दीपक कौर को तथा Bhabha atomic research centre Bhabha atomic research centre के दोस्तों जो केंद्र के डॉक्टर एस सुरेश बाबू को समेत 10 वैज्ञानिकों को वर्ष 2017 के लिए। मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ दोस्तों, जो वर्ष दो हज़ार सोलह के लिए पुरस्कार मिला है वो मिला है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के जो दिल्ली में है उसके जो डॉक्टर दीपक कौर उनको। उसके बाद दोस्तों विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र या कहें तो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के डॉक्टर एस सुरेश बाबू समेत दस वैज्ञानिकों को इस बार का 2017 के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार मिला। अब बात कर लेते हैं 2018 की किनको मिला, तो 2018 के लिए दोस्तों मिला है आईआईटी दिल्ली के अमित कुमार तथा आईआईटी कानपुर के डॉक्टर नितिन सक्सेना। वर्ष दो हज़ार अठारह में दोस्तों वर्ष 2018 के लिए आईआईटी दिल्ली के अमित कुमार तथा आईआईटी कानपुर के डॉक्टर नितिन सक्सेना समेत तेरह वैज्ञानिकों को वर्ष 2018 के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार मिला है। तो दोस्तों ये तो बात हो गई वर्ष 2016, 17 और 18 के लिए किन्हें किन्हें शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार मिला। बात कर लेते हैं शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार है क्या, इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी, कब की गई थी। तो दोस्तों यहाँ पे आप चित्र में देख पा रहे हैं ये है सी एस आई आर यानी वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान संस्थान के द्वारा दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में इस पुरस्कार की जो स्थापना दोस्तों वो सी एस आई आर द्वारा वैज्ञानिक तथा औद्योगिक सॉरी वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान संस्थान जो है परिषद है सी एस आई आर, उसी के द्वारा दोस्तों उन्नीस सौ सत्तावन डेट आप याद कर सकते हैं उन्नीस सौ सत्तावन में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार की स्थापना की गई। आप इसे याद कर सकते हैं। तथा किसकी स्मृति में की गई तो डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार की स्मृति है, जो कि इसके संस्थापक थे सी एस आई आर के जो संस्थापक थे शांति स्वरूप भटनागर, इन्हीं की याद में, इन्हीं की स्मृति में इस पुरस्कार के शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार की स्थापना की गई। दोस्तों आपको बता दूं ये जो पुरस्कार है वो विज्ञान और तकनीकी के क्षेत्र में दिया जाता है, आप इसे याद कर सकते हैं। ये जो पुरस्कार है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार वो विज्ञान और तकनीकी के क्षेत्र में दिया जाता है तथा ये 45 वर्ष की आयु से कम वैज्ञानिकों को, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, 45 वर्ष की आयु से कम जो वैज्ञानिक होते हैं उन्हें को ये पुरस्कार दिया जाता है। तो आप इसे याद कर सकते हैं। ये सब फैक्ट्स जो कि शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार से रिलेटेड है। हम आगे बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न, हाल ही में दोस्तों स्टार्स योजना किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च की गई आपको बताना है। तो दोस्तों केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय एम एच आर डी, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है दोस्तों। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा स्टार्स योजना को लॉन्च किया गया है हाल ही में। तो दोस्तों ये जो योजना है वो राष्ट्रीय विकास राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के अवसर पर लॉन्च की गई, आप इसे भी याद कर सकते हैं। ये जो हमारे M H R D ministry है, जो हमारी जो केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय दोस्तों, इसके द्वारा योजना स्टार्स योजना उसको विज्ञान दिवस जो कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो कि 28 फरवरी के दिन था मनाया गया था, उसी दिन इस योजना को लॉन्च किया गया स्टार्स योजना को। बात कर लेते हैं स्टार्स योजना के फुल फॉर्म की। दोस्तों जो स्टार्स योजना का फुल फॉर्म है वो है scheme for translational and advance research in science. मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, स्टार्स योजना का full name scheme for translational and advance research in science. इस योजना के तहत दोस्तों 500 वैज्ञानिक 500 वैज्ञानिक परियोजनाओं को फंडिंग किया जाएगा। ये जो स्टार्स योजना है दोस्तों, इसके तहत 500 वैज्ञानिक परियोजनाओं को फंडिंग करने का उद्देश्य लक्ष्य रखा गया है M H R D ministry के द्वारा, तो आप इसे याद कर सकते हैं।
छठवां प्रश्न, प्रधानमंत्री जीवन योजना हाल ही में किस मंत्रालय के अधीन लॉन्च किए गए? प्रधानमंत्री, आप देखिए याद, इसे आप नोट, इसका जो वर्ड है आप इसे वर्ड को दिमाग में बैठा लें। प्रधानमंत्री जी डॉट वन योजना किस मंत्रालय के अधीन लॉन्च की गई है दोस्तों? तो केंद्रीय पेट्रोलियम और रसायन रसायन मंत्रालय के अधीन इस योजना को लॉन्च किया गया है। आप इसे याद कर सकते हैं, केंद्रीय पेट्रोलियम और रसायन मंत्रालय के द्वारा दोस्तों प्रधानमंत्री जीवन योजना को लॉन्च किया गया। अच्छा, योजना है क्या दोस्तों? तो योजना है जैव ईंधन वातावरण अनुकूल फसल अवशेष निवारण। इस योजना का जो फुल नेम है दोस्तों वो है जैव ईंधन वातावरण अनुकूल फसल अवशेष निवारण। दोस्तों इस योजना के तहत दोस्तों फसल अवशेषों के निवारण के लिए वित्तीय सहायता उपलब्ध की जाएगी। दोस्तों ये जो योजना है ये प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जो जीवन योजना दोस्तों, इस योजना के तहत दोस्तों जितने भी अवशेष होंगे, जितने भी फसल अवशेष होंगे दोस्तों, उनको वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई जाएगी इस योजना के तहत। तथा इसका जो फुल फॉर्म है प्रधानमंत्री जीवन योजना का वो है जैव ईंधन वातावरण अनुकूल फसल अवशेष निवारण। तथा इस योजना का दोस्तों वो इस योजना को केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक मंत्रालय के अधीन लॉन्च किया गया है। तो दोस्तों इसमें हमारे एक चीज़ और आपके दिमाग में आ जानी चाहिए कि हमारे जिस मंत्रालय के अधीन इस योजना को लॉन्च किया गया है उसका मंत्रालय किसके पास है, केंद्रीय। तो दोस्तों इस समय हमारे केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान, तो आप इसे भी याद कर सकते हैं, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। सातवां प्रश्न, शून्य भेदभाव दिवस हाल ही में कब मनाया गया? तो दोस्तों जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे हाल ही में कब मनाया गया? तो दोस्तों एक मार्च के दिन जीरो डिस्क्रिमिनेशन यानी शून्य भेदभाव दिवस एक मार्च के दिन मनाया गया। इसका जो मेन उद्देश्य था दोस्तों वो था भेदभाव के मुद्दों का समाधान करने के लिए। ये जो मनाया जाता है दोस्तों, ये जो शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है वो भेदभाव के मुद्दों का समाधान करने दोस्तों जो समाज में जो भेदभाव होते हैं उन उन मुद्दों को, उन भेदभाव के मुद्दों को समाधान उपलब्ध कराने के लिए प्रतिवर्ष एक मार्च के दिन शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। अच्छा, इस बार की जो थीम क्या थी दोस्तों? तो इस बार की जो थीम थी act to change that discriminate, act to change that discriminate इस बार की थीम थी दोस्तों जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे जो एक मार्च को मनाया गया। आप इसे याद कर सकते हैं, एक मार्च को मनाया जाता है दोस्तों, एक मार्च 2019 यहाँ पे होगा। थीम आप याद कर कर सकते हैं, थीम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, act to change that discriminate. हम आगे बढ़ते हैं। आज का नौवां प्रश्न, आठवां प्रश्न, एन आई यू एम की आधारशिला हाल ही में कहाँ रखी गई है दोस्तों? तो एन आई यू एम की आधारशिला हाल ही में गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में रखी गई है एन आई यू एम की आधारशिला। तो दोस्तों ये एन आई यू एम है क्या दोस्तों? तो ये है, यह है दोस्तों national institute of Unani medicine, N I U M जिसकी आधारशिला दोस्तों रखी गई है national institute of Unani medicine, जिसकी आधारशिला दोस्तों उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में रखी गई है। जो हमारे वर्तमान में आयुष मंत्री हैं, यहाँ पे आप मैप चित्र में देख रहे हैं, वर्तमान में जो हमारे आयुष मंत्री हैं कौन है? श्रीपद येसो नायक। श्रीपद येसो नायक जो वर्तमान में हमारे आयुष मंत्री हैं, इन्हीं के द्वारा दोस्तों एन आई यू एम की आधारशिला उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में रखी गई है। इसका जो फुल नेम मैंने बताया दोस्तों वो था national institute of Unani medicine, तो आप इसे याद कर सकते हैं। आज का लास्ट प्रश्न, आईपे नामक पेमेंट गेटवे हाल ही में किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? आपको बताना है। जो आईपे नामक पेमेंट गेटवे हाल ही में किसके द्वारा लॉन्च किया गया दोस्तों? आईआरसीटीसी। रेलवे की जो वेबसाइट है दोस्तों आईआरसीटीसी, इसके द्वारा दोस्तों आईपे नामक पेमेंट गेटवे को लॉन्च किया गया है। आप इसे याद कर सकते हैं, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसके द्वारा दोस्तों आईआरसीटीसी में जो पेमेंट किया जाएगा, टिकट का जो पेमेंट करना होता है वो बहुत ही ईजिली हो जाएगा I pay I payment gateway के माध्यम से। दोस्तों आपको टिकट का जब बुकिंग करनी होती है कि पेमेंट करना होगा वो बहुत ही ईजिली तरीके से हो जाएगा इस आई पे पेमेंट के द्वारा। तो दोस्तों ये जो आईआरसीटीसी है उसका फुल नेम क्या होता है ये भी जान लेते हैं दोस्तों, Indian railway catering and tourism corporation. Indian railway catering and tourism corporation IRCTC का एक फुल नेम होता है, तो आप इसे भी याद कर लें, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों आज का एक मार्च का करंट अफेयर्स का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों thank you, thanks for watching, thank you.